तो दोस्तों एक बार फिर आप सभी का स्वागत है आपके अपने channel Maths Mania by Ram Singh में। दोस्तों अपन ने अब तक टाइप थर्टीन कर लिया था, आज अपन करने जा रहे हैं दोस्तों टाइप चौदह। टाइप चौदह का क्वेश्चन नंबर वन देखिए दोस्तों, अपन बिना समय गंवाए आगे बढ़ना चाहते हैं क्योंकि CBT टू का एग्जाम बहुत ही नज़दीक है Railway का, और अपन चाहते हैं कि जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाभान्वित हो पाएँ अपने इस जो अपन एजुकेशन कैंपेन अपन जो चला रहे हैं या फिर अपन जो चैनल चला रहे हैं, इससे ज़्यादा से ज़्यादा अधिक से अधिक छात्र क्या लाभान्वित हो पाएँ, ज़्यादा से ज़्यादा छात्र पढ़ पाएँ। और डेटा कंप्लीट है दोस्तों, विश्वास नहीं करोगे आप, याद करोगे परीक्षा वाले दिन, चाहे वो एसएससी हो चाहे वो Railway हो या किसी भी परीक्षा में, अगर आपने मेरे सभी वीडियो देखे हैं Percentage के पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक, आप आगे जहाँ तक मैं लेके जा रहा हूँ वहाँ तक अगर आप देखते चले गए, विश्वास मानिए किसी किताब को वापस पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी आपको, और आप गणित में कुछ भी पीछे नहीं रख पाओगे दोस्तों। चलिए दोस्तों करते हैं सवाल नंबर एक। सवाल नंबर एक क्या है, कोई व्यक्ति एक रुपये में चौबीस की दर से कुछ वस्तुएं बेचता है। देखो इसमें क्या होता है, क्रय मूल्य होता है एक, तो एक होता है दोस्तों विक्रय मूल्य। चौबीस की दर से कुछ वस्तुएं बेचता है, अगर उसे तीस प्रतिशत की हानि होती है, कितने की हो रही है दोस्तों, तीस प्रतिशत की हानि हो रही है। जब हानि तीस प्रतिशत की हो रही है तो आप खुद सोचिए, सौ की वस्तु होती है और तीस की हानि हो गई, माइनस तीस कर दिया, कितने में बेची होगी, सत्तर में बेची होगी। तो सत्तर रुपए, सत्तर प्रतिशत किसके बराबर है दोस्तों, आप देखिए एक रुपए में चौबीस वस्तुएं, चौबीस वस्तुएं कितने में बेच रहा है, एक रुपए में। तो एक वस्तु कितने में बेचेगा, एक वस्तु बेच रहा है एक बटे चौबीस रुपए में, और वो किसके बराबर है, सत्तर प्रतिशत है, एक बटे चौबीस। अच्छा इसने चाहिए क्या, इसने सवाल में पूछा क्या है, तो एक रुपए में कितनी वस्तुएं बेचनी चाहिए ताकि बीस प्रतिशत का लाभ हो। मुझे चाहिए बीस प्रतिशत का लाभ। अगर मुझे प्लस बीस करना है, प्लस बीस करूंगा तो मुझे कितना चाहिए, एक सौ बीस चाहिए। जब सत्तर प्रतिशत एक बटे चौबीस है तो एक प्रतिशत, या फिर मैं सीधा ही लिख सकता हूँ एक सौ बीस प्रतिशत, क्योंकि मुझे एक सौ बीस चाहिए, सत्तर तो है मेरे पास, एक सौ बीस चाहिए, तो एक बटे चौबीस गुणा में सत्तर गुणा में एक सौ बीस, तो ये चौबीस से पाँच बार गया दोस्तों, पाँच से ये चौदह बार गया, और आपको पता हो तो एक बटे चौदह, एक सौ बीस प्रतिशत। अगर उसे लाभ चाहिए तो वो कितनी वस्तुएं बेचेगा दोस्तों, एक बटे चौदह, मतलब एक रुपये में कितनी बेचेगा, एक रुपये में चौदह वस्तुएं बेचेगा, वस्तुएं बेचेगा तो बीस प्रतिशत का लाभ होगा। आशा करता हूं समझ में आया होगा। एक बार फिर देख लीजिए, इसने कहा कि कोई व्यक्ति एक रुपए में चौबीस वस्तुएं बेचता है एक रुपए में, तो एक वस्तु बेचेगा एक बटे चौबीस रुपए में, तो एक रुपए में कितनी बेचे ताकि उसे बीस प्रतिशत की, अब उसने कहा तीस प्रतिशत की हानि होती है, सौ की चीज होती है, तीस की हानि होती है, सत्तर मतलब सत्तर प्रतिशत एक बटे चौबीस के बराबर है। मुझे क्या चाहिए, उसने कहा बीस का लाभ चाहिए तो एक सौ बीस चाहिए, सत्तर एक सौ एक बटे चौबीस है तो एक सौ बीस क्या हो जाएगा, एक बटे चौबीस गुणा एक सौ बीस बटे सत्तर, तो ये आ गया अपना एक बटे चौदह, मतलब एक रुपए में कितने। तो दोस्तों देखते हैं टाइप चौदह का ही सवाल नंबर दो।
आपको बोर्ड की तरफ दिख रहा होगा सवाल नंबर दो क्या कह रहा है, question number two. Question number two कह रहा है दोस्तों कि कोई व्यक्ति एक रुपए में बीस की दर से बेचता है। कितनी बेच रहा है? बीस वस्तुएं जो है वो कितने में बेच रहा है? एक रुपए में बेच रहा है। कितने में बेच रहा है? एक रुपए में। कितनी वस्तुएं बेच रहा है? बीस वस्तुएं। तो एक वस्तु कितने में बेचेगा दोस्तों? एक बटे बीस रुपए में। यहाँ यहाँ तक तो अपन को समझ में आ गया। आगे देखते हैं, अगर एक रुपए में कितनी उसे एक रुपए में कितनी वस्तुएं बेचनी चाहिए ताकि उसे 25 प्रतिशत का लाभ, अच्छा सॉरी खरीदता है, एक वस्तु कितने में खरीद रहा है? एक बटे बीस में। जब भी खरीद की बात करूं या क्रय मूल्य की बात करूं, खरीद का मतलब क्या है? खरीद का मतलब क्या हो गया? क्रय मूल्य। क्रय मूल्य की बात करूं तो हमेशा क्या होता है? सौ प्रतिशत होता है। सौ प्रतिशत क्या है? एक बटे बीस आया हुआ है। जब सौ प्रतिशत एक बस एक बटे बीस है, मुझे पच्चीस प्रतिशत का लाभ चाहिए, तो सौ पे पच्चीस का लाभ चाहिए तो प्लस पच्चीस होगा तो एक सौ पच्चीस चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, सौ प्रतिशत है, एक प्रतिशत कितना हो जाएगा? एक बटे बीस गुणा में सौ, और एक सौ पच्चीस चाहिए, एक सौ पच्चीस प्रतिशत हो जाएगा एक बटे बीस गुणा में सौ और गुणा में एक सौ पच्चीस, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पच्चीस चौक सौ, पाँच से ये चार बार, तो क्या हो गया एक बटे सोलह। कहने का मतलब क्या है, सोलह वस्तुएं एक रुपए में, एक रुपए में बेचूंगा तो मुझे 25 प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। एक बार फिर सवाल को देख लीजिए दोस्तों, क्या है। उसने कहा कि एक कोई व्यक्ति एक रुपए में बीस की दर से कुछ वस्तुएं खरीदता है। कितने में खरीद रहा है? बीस की, बीस वस्तुएं एक रुपए में। तो एक वस्तु कितने में खरीद रहा है? एक बटे बीस। और जब खरीदने की बात करेगा तो सौ प्रतिशत आएगा, क्रय मूल्य आएगा। सौ प्रतिशत एक बटे बीस है तो एक सौ पच्चीस प्रतिशत कितना होगा? एक बटे सोलह। एक बटे सोलह मतलब सोलह वस्तुएं एक रुपए में बेचूंगा तो मुझे पच्चीस प्रतिशत का लाभ। आसान था, कुछ हार्ड था नहीं। इसको दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों मैं चाहता हूँ कि आप इसी को फॉलो करें क्योंकि ये बहुत ही आसान तरीका है। चलते हैं अगले सवाल की तरफ बिना समय खराब किए। और ऐसे सवाल कैसे कैसे आ सकते हैं टाइप चौदह के अंदर वो भी देख लेते हैं। सवाल नंबर तीन देखिएगा दोस्तों। सवाल नंबर तीन आपको बोर्ड की तरफ दिखा रहा होगा फ्रेंड्स। सवाल नंबर तीन क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है? क्वेश्चन नंबर तीन है दोस्तों, कोई व्यक्ति एक रुपए में अट्ठारह की दर से कुछ वस्तुएं खरीदता है। ये भी खरीद रहा है, कितनी वस्तुएं? अट्ठारह वस्तुएं जो है वो एक रुपए में खरीद रहा है। कितने में खरीद रहा है? अट्ठारह वस्तुएं एक रुपए में। तो एक रुपए में कितनी वस्तुएं उसे बेचनी चाहिए ताकि दस प्रतिशत की हानि हो? उसे क्या करनी है? दस प्रतिशत की हानि चाहिए। क्या चाहिए? हानि चाहिए, हानि चाहिए। जब हानि चाहिए होती है तो सौ की चीज में मुझे दस माइनस दस करना है तो कितना चाहिए? नब्बे प्रतिशत चाहिए। सौ मेरे पास है, सौ प्रतिशत कितना है दोस्तों? जब अट्ठारह वस्तुएं एक रुपए में खरीद रहा है तो एक वस्तु कितना हो जाएगा?
एक वस्तु हो जाएगा एक बटे अट्ठारह रुपये में। तो सौ प्रतिशत हो गया एक बटे अट्ठारह। एक मुझे क्या चाहिए, नब्बे प्रतिशत चाहिए दोस्तों, तो नब्बे प्रतिशत हो जाएगा दोस्तों एक बटे अट्ठारह गुणा में सौ, सौ पहले नीचे आएगा और नब्बे ऊपर जाएगा, तो अट्ठारह से पाँच बार और पाँच से बीस बार, उत्तर आया एक बटे बीस। कहने का मतलब क्या है दोस्तों, कहने का मतलब है कि बीस वस्तुएं एक रुपये में बेचूंगा बेचूंगा तो मुझे कितने प्रतिशत की, दस प्रतिशत की हानि हो जाएगी, हानि हो। आशा करता हूं समझ में आई होगी दोस्तों आपको टाइप चौदह भी पूरी आपको समझ में आई होगी, बहुत ही आसान। एक बार फिर देख लीजिए सवाल को, कोई व्यक्ति एक रुपये में अट्ठारह की दर से कुछ वस्तुएं खरीदता है, अट्ठारह वस्तुएं खरीदता है, एक रुपये में एक वस्तु खरीदता है, एक बटे अठारह रुपये में तो खरीदता है मतलब सौ प्रतिशत, क्योंकि क्रय मूल्य की बात हो रही है, सौ प्रतिशत एक बटे अठारह है, उसने बोला दस प्रतिशत की हानि चाहिए तो सौ की चीज़ कितने में चाहिए, नब्बे में चाहिए, तो सौ प्रतिशत एक बटे अठारह है तो एक प्रतिशत एक बटे अठारह गुणा सौ हो जाएगा, नब्बे चाहिए तो नब्बे गुणा में नब्बे कर देंगे, कितना आएगा एक बटे बीस। तो बीस वस्तुएं एक रुपये में बेचूंगा तो मुझे दस प्रतिशत की हानि हो जाएंगी। आशा करता हूँ दोस्तों आपको समझ में आया होगा। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो सीरीज़ अच्छी लग रही हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें दोस्तों, और इसी के साथ में दोस्तों आप बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि लेटेस्ट वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहेंगे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार।